जब लग गुरू मिले न साचा तब लग गुरू करो दस पांचा क्या गुरू बदल सकते हैं? क्या गुरू बदलने से पाप लगता है? अध्यात्म के इस मैदान में आखिर सही गुरू कौन है? गीता जी में वर्णित तत्वदर्शी संथ कौन है? इन सभी प्रशनों के उत्तर जानने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू जी महराज के मंगल प्रवचन इस संसार में ये दो प्रुष दो परभू परसीद हैं इन दोनों के अंतरगत जितने भी प्राणी हैं वो तो नासवान है और जीवात्मा किसे की मरती नी और ये दोनों भी नासवान है इसलिए पंदर में जाय के गीता जी के सतर्मे स्लोक मे कहा है कि उत्तम पुरुष तो ने परमातमा इति उधारते उत्तम पुरुष पुरुष उत्तम स्रेश्ट परभू स्रेश्ट परमातमा तो कोई और हैं दोनों से नारा है सरपुरुष रक्सरपुरुष से वो तीसरा कौन है गीता जी देहर नंबर आठ के सलोक नंबर एक म अब जी नेधो साथ में डहके 29 मंतर में गीता जीम कहा है कि तत्भर्म को जानकर सारे धात्म को जानकर और सब कर्मों से परीचित होकर के प्रानी केवल जुरा और मर्न से छूटने का इह क्रितन करता है उस तत्भर्म को जानने के बाद एक व्यक्ठी box के संसार की किसी वस्तू की डेमाडर नहीं करता अपना जरा माने बुढ़ापा वर दवस्ता एक कहर है इस जीव के उपर और फिर बहुत इस्ते बुंडा क्योंकि हम सारा सांग जोड़ें वैठी से राजी और अपना सारा कुछ है एक मेंड़ में मरतू होगी इस्ते बुंड वो प्रमात्मा कौन है आठमेद्या के तीसरे स्लोक में गीता ग्यान दाता ने उतर दिया है वो प्रमक्सरब्रम है यानि गीता ग्यान दाता से अन्य है कोई उसी के विशे में गीता जिद्ध है नमर 15 के स्लोक नमर 17 में बता है कि उत्तम पुरुस है तु अन्य है वो प्र पुरो इक्षर पुरो से और वही प्रमात्मा हे थी उधारते है क्वेट्टीम रेक्शी alect कन्सर हो गान प्रिवार के प्रिवार नष्ट हो जाते एक अक्सिडेंट में सो सो बाने करका यो रोज खाता है तो यह एक प्रमात्मा की काम है ये स्रिष्ट आत्मा के काम है ये स्वम कहता है गर में देखे 32 में स्लोक मत काल हूँ भाई अब काल ता हमने शेटींडे देगा जिसे ये देन लाग रहा है अब परमात्मा इती उधारते स्रीमत भगुत गीता अध्धाय नमर 17 में बहुत निरनाएक ग्यान दे रहा है क्योंकि ये अध्धात्मिक वर्ड है अध्धात्मिक सब्द है अध्धात्मिक सास्तर है ये कोई डूम बाठ के गीत नहीं ये गोड़ गीवन सपिरिच्वर नौलिज है इसको समझ ना बालकों का खेल नी जब तक मालक की सुरत नियाव कबीर पर्मातमा की रजावे ना हम सद्गरंत भी नी समझ सकते ये सद्कर माल लेना जीव के बसकार नहीं सद्गरंतों ने समझ सके ये तो पर्मातमा अंदर से प्रेड ना करके अंदर की जो अग्यान हटाता है दास पर रजी हो जा प्रसन हो जाता है दास गरीब मेर सत्गुर की खुल ले बजर कवाड़ी जिसके उपर परमात्मा मेर की रजर हो जाती है उसके वो अंद कपाट खोल देता है इसमें बता है कि उत्तम परशन ने परमात्मा इती उधारते है जिसको परमात्मा कहा जाता है अब देखो ये परमात्मा है इसको तो कसाई बता जैसे कसाई बकरे पालता है सबसुधाएं देता है उन बकरों को तलाब बनवा देता है, सेड डाल देता है चरागा बनवा रखे हैं और जब वो कसाई जाता है उन बकरों में बकरे समझते हैं हमारा बहुत नेक मालिक है हमारे को कितनी सुईधाय दे रखी है और वो ऐसे उनको आथ लगा के चेक करता है बकरे उसको प्यार देते हैं जीब से चाटते हैं बाड देते हैं कि यह अच्छा मालिक है हमारी कितनी केर टेक रखता है और उनको यह नहीं पता गो देख है तुम कहके लोगे मास कितना को गयन मद Moscow और वो ने सुचके यह अमारी सेवा कर रहा हमें प्यार देना है तो हम यहां की सुईधाय देख कर यहां का जू किसम सेब संत्रे की तने सुन्दर बाग बगी चे जर्णे बहुएं, दरिया चलें, कितना अच्छा यहां पर फल फुरूट कनक हैं, हम न सोचा वगवान बढ़ा दयालू, जब किसी सुई दादे रखी हैं, और जब दयालू कहा जाता है, जब किसा बेटा मर ग किसी ने हमारे को बताया नहीं, यह काल के दूट सत लोग का ठेका ले रहें, यह दो तिन पंस चाल रहें, यह कहा का नहीं पता, और सरदालू आख मीच के बैठ गे, उनको परम धनीमान के, उनको कख नहीं पता, अब इसमें बताया कि उसको परमात्मा कहते हैं, अब जैसे परमात्मा भगवान का काम होता, सुख दे दुख ना दे, तो ऐसे ही वो बकरे यह समझते हैं कि हमारा दयालू मालिक है, और स्याम के समय जब उस और्डर आ जाता है, वो ना देखता कि इसका वेटा ले जाना हर किसकी वेटी, किसकी मा, किसका पता, वो डंडा लेकर निका पता लग जाता है, वो इदर भागते हैं, को इदर भागते हैं, वहां से और भाग लेते हैं फिर, जांगे कहा हो तो चारु तरफ से जबरदस्त बाड़ बना रहा किया है, सीमा बना रहा किया है, उनकी जाए नहीं सकते हैं, बाउंडरी बना रहा किया है, तो अपने अत् स्विर सतट लोग के अंदर है और वही प्रमात्मा कैलाता है ये लोक तरम आवी से विबरती आवे स्विर वो तीनों लोग कम प्रोवेस किरके सबका धारन पॉर्शन करता है वो है अविनासी प्रमात्मा तो पुनात्मा अब परसंग चल रहा है कि प्रमात्मा स्वेम आते हैं ये सत्ग्यान बताने के लिए और हम यहां कैसे फसे ये ग्यान भी प्रमात्मा स्वेम ही आकर देते है उसके लिए प्रमेश्वर ने अपने द्वारारची भी शृष्ष्टी का कुछ ग्यान दिया जब तक हम इस तत्व ग्यान की इस कुंजी से परिचित नहीं होंगे तब तक हम अज्धात्म ग्यान नहीं समझ सकते हैं हम कौन हैं पुनात्माओं अभी तक हम सुना करते थे इन रिशी में रिशीयों से के आत्म ग्यान होना चाहिए और प्रमात्मा कहते हैं कूप की छाया और कूप के माही ऐसा आत्म ग्याना जैसे कुवे की छाया कुवे तक्सीमी था उसके बार कोई योज नहीं कुवे की छाया का कूप की छाया कूप के माही ऐसा आत्म ग्याना आत्म ग्यान तो ये है के हम कौन है और कहां से आए है हमारा यह जीने का उदिश्य क्या है ये तो है आत्म ग्यान और फिर परमात्म ग्यान के वो परमात्मा कौन है कहां है कैसा है कैسे मिलता है उसको हम पाने का पर्यतन कर रहे है तो उससे हमें लाब क्या है ये परमातम गयान तो यहां सत्संग के अंडर आत्म और परमातम दोन्हों गयान बताए जाते हैं आव ये सब को मालूम है कि हम यह क्यों फसे हैं हम जीव हैं ये बताते हैं सभी हम जीव है और जीव का धर्म जनम और मर्तु है और हमने यहां बगती करके स्वरग में चले जाना है स्वरग में जा करके क्या करना है वहां अपने ठाट होगेंगे मौज करेंगे वहां मौज की तिलेदन करोगे बस फिर क्या पता वहां मौज करेंगे जि इतने पैसे टके आप पुन बगती साधन के जोड के ले जाओगे वो स्वर्ग मास्वर्ग रूपी होटल में बरबाद करके खर्च खाके फिर वापस आ जाओगे क्योंकि वो आपका भोग समय है, भोग का स्थान है करम बनेंगे यहीं पर त्थवी पर आकरे तो अब यहां से जैसी कमाई करके जाएंगे वहां वहीं जाएंगे जहां की हमारी साधना होगी और वहां अपना यह समय बरबाद करके पुन्जी नष्ट करके हम फिर वापस आएंगे तो यह जनम और मरतू सदा बनी रहेगी और इन्हों ने अनतिम विद्धान बना दिया के जनम और मरतू तो सभी की होती है और कोई मौक्स बताते हैं वो कहते हैं कि परमातमा मजजी वैसे मिल जाता है जैसे बूंद समुदर में परमातमा नराकार है और फिर नो के हैं समाध्दी में उसके दर्सन होते हैं जब समाध्दी में दर्सन होते हैं निराकार क्यों करो गया हो फिर बात को घुमाते हैं हमने डिवाइन लाइट देखा डिवाइन लाइट इस वर ये परकास देखा जैसे कोई कहे हमने टूब लाइट देखी टूब लाइट कोई अंधा बोल रहा हो और उसे पुछे वह टूब कैसी होती है और वो कहता हमने सारा दिख है उसने कोई नो पुछे के टूब कैसी है जिसकी लाइट देखी और वो अन्दानियों के ना जूब तो निराकार हो तो होती नहीं जूब बिना लाइट किसी इस वर बिना परकास किसा तो ये हमारा भरमित ग्यान था उस पूर्ण प्रमातमा ने छ्छस सो वरस पहले बताया था क्या बताया था दरम दास ये जग बोराना कोई न जाने पद निर्वाना जैसे आपने सुबह के सत्संग में रगवेद मंडल नमबर नो सुक्त नमबर 86 मंतर 26 और 27 में रगवेद मंडल नमबर 9 सुक्त 82 के मंतर 1,2,3 में आपने आखों देखा के परमात्मा की महिमा में लिखा है कि वो परमेश्वर उपर सत्थ तीसरे मुक्ती धाम में रहता है वो धू लोक के तीसरे स्थान पर विराजमान है प्रिष्ट पर वहां से गती करके अत्यधिक तेज गती से चलने वाले पदार्थ की तरह विजली की तरह आकासिय विजली की तरह गती करके आता है और अच्छी आत्माओं को प्राप्त होता है अच्छी आत्माओं को मिलता है स्रेष्ट आत्माओं को मिलता है तो वो ऐसी लीला कुण से बगवान नक रखी है केवल कबीर परमेश्वर ने और जिनको हम बगवान मानते थे उनकी किसी लीला में वेदानुसार उनकी महिमा नहीं है केवल कबीर जी की महिमा वेदानुसार है एक दन्मदास नाम के बहुत बड़े दनी वक्ती थे, सेट थे वैस कुलम जनम था बगवान, स्री कृसंद, स्री राम, विश्णु और संकर के दर्ड पुजारी थे उन्होंने अपने, क्योंकि ये सभी को मालूम है कि गुरू बिन मौक्स नहीं हो सकता इसलिए गुरू का बनाना निवारिये समद रखा है तो गुरू बना रखे थे रूपदास जी जो स्री विश्णु के पुजारी थे वेशनों सादू थे दर्मदास जी साथ वर्स के आसपा सोच चुके थे पैसे की कोई गिड़ती नहीं थी, इतना धन था उनके पास सबसे बड़ी बात सोचने की है पुनात्माओ के इतना धनी वेक्ती भी भगवान की चाह रखता है, तो बहुत पुनकर्मी प्राणी होता है जैसा भी उसके गुर्देव ने बताया था उसी पर वो दर्ण थे, गुरू के एक एक वचन को फाइनल मानते थे पुनात्माओ एक नियम होता है के सरधालू यानि शेस गुरू जी के वचन में इसी परकार का एविस्वास ना करे, ये नियम होता है और इस नियम का दुर्पियो कि एए नकली संतों ने सरधालू कहते हैं, गुरू जो कहते हैं वो सत्थ होता है जब गुरू है सत्थ को ने उनका ग्यान सत्थ कित्त होगा जब गुरू ही नकली है इनको कैख है का पता नहीं तो इनका ज्ञान होई नहीं सकता लेकिन वो अनजान सर धालो उनको गुरु मान रहे है सत्गुरु मान रहे है और वो कत्य अज्ञानी है अब ये दास के वर्ड जो आज सुन रहा हो कोई पर्थंबार तो नहीं सोचेगा के राम पालता अपने आपने सब तो विद्वान मान रहा है का नहीं दास कोई विद्वान नहीं लेकिन गौड की उन ग्यान जरूर है दास के पास विद्वान तो परमात्मा है और उन्होंने ग्यान धमें दे रख्या उस ग्यान का एक लोरा, पीट रहा दास तो कि ये ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है बस भगवान ने बता रहा है उसका दिया हुआ धन है दास आपको बांट रहा है कोई ले सकता है तो ले लीजिए तो जैसा भी उस पैरी आतमा को उसके गुरू ने साधन बताया था उसी क्याधार से उचल पड़ा गुरु जी ने बता रख्या था कि हरे किरसन, हरे राम, राज देशाम, सीता राम राज देशाम, मिला दे ये गुटी प्यारा की थी कि ये मंतर पार कर देंगे ओम नमे शुआए, ओम भगोते वासू देव नमे ये पतानी बीस पचीस ते इतरे के मंतर दे रखे और एकादिसी का वर्त और अड़ सट दीरत पर जाना अनिवारिये है इस परकार वो सादक और गीता जी का नित पाठ करना चाहिए ऐसे ही वो दरमदास जी गुरु जेव के आदे समसार है प्रती दिन गीता जी का नित पाठ करें एकादिसी का वर्त रखता था और उसने 68 तीरत करने की योजना बना ली गुरु जी ने कहा है 68 तीरत अवस्य जाने चाहिए ऐसे ही गुमते गुमते मत्हुरा पहुंच गए अब द्वारका तो नपाई को ना क्यों को द्वारका समुंदर में डूबे झी ती ना द्व में द्वारक भी दख्केछिंगवाऊ यह के एक स्थक कर गए थे कि द्वारका तो को नहीं आ रही उड़ सोक बलाओ ना तो वहाँ भी द्ख्केधवाँ दे तो बहुत दूर पड़ा हो यह तै मथुरा पहुंच गया और वहां उस तलाब में जासरी करसंजी कहती है करसंजी नाया करते थे गाँ चराया करते थे उस तीर्थ में जोड में तलाब में और उन तलाबों का ऐसा पाणि जो गड़े भी ना पी हूँ और उस मचर दालो नावे और आजमन लें उसका अब आत्मा को तो बगवान की चाह है किसी तरह मिल जा उसने प्राप्त करना है लेकिन उसका वे ठीक नहीं है तरीक का मारक ठीक नहीं कैसे मिलेगा ओ बगवान अब दरमदास जी सुबह सुबह सनान करके जोड में मत्रा के में जेसमें उसकड़ों आदमी नहीं गंद माच रया और वहीं से लोटा बरिक है पानी का उसनामरत जान के वा रख लिया लिपा पो तीकरी यानि कुछ ग्राउंड लिपा मड पलस्टर थे गाएं का गोबर मिला के मिटी में और वहाँ पर फिर बैठके लगया नितनियम करने पर मातमास पुर्ण ब्रहम अपना अन्य रूप बना के एक जिन्दा मातमा का रूप बना कर वहाँ पहुंच गे बैठके दरमदास जी से पचास फुट की दूरी पह जिन्दा मातमा होते हैं जो मुसल्मानों के अंदर जिन्दा मातमा बोलते हैं उनको जिन्द पीर उनकी काला और कोट होता है गुटनों तनी चेता ही का एक अच्छा अंडर वीर पहनते हैं लंबा सा एक टोप शिर्प है काला ही टोप और काला ही चुगा अब बैठे के दूर जानते और सुन रहे हैं गीता जी के पाठ को धरमदास जी बड़ी लेला के पढ़ रहा है संस्करत को और फिर जैसा भी उसके गुर्देव ने अन्वाद किया था अन्वाद भी सुना रहा है अन्वाद सुनाना इसलिए सुरू कर दिया कि सामने एक भक्त बैठा है और दिखे है मुसल्मान लेकिन मेरी बातों से परभावी तो बहुत है बड़ा धान से सुन रहा है अब धरमदास जी ने गीता जी का सातमा धहे पूरा पढ़ दिया क्योंकि इसमें सारे तीस सलोग है और कुछ आठमें दहे के भी मुटे मुटे कुछ कुछ सुना दिये जैसे आठमें दहे के पांचमें और सातमें सलोग में गीता ग्यान दाता कहता के अरदुन तो मेरी सर्ण में आजा मेरी भक्ती कर मुझे ही प्राप्त होगा इस तरह कि उसे ना अपना सारी क्रिया जब कर ली प्रमात्मा और निकट पहुंच गे और हाथ जोड़ के कहने लगे अपने आपको एक दास बनाया भगवान ने और सामने बैठा हो जैसे ये वैसनू पंथ के जो उपदेशी होते हैं ये कंठी रखते हैं गले में एक तुलसी के मनिये की तुलसी के मनिये की एक माला और तलक माथे पह और एक दो ती कुड़ता सा बस वैसे लपेट लेते हैं कपडा सा ऐसी वेस बुसा बना रहा थी वो सन्यासी वेरा ले लिया उसने यानि अपने गुरुदेव जी से एक साध्धू कारू बनवा लिया क्योंकि साथ साल का से भी पुरोमर होगी थी एक लड़का था वो अपना कारूबार समाल रहा था तो वो अपना बक्ती मार्क पर चल पड़ा था भगवान ने परमेश्वर ने करबध होकर कहा के है वैशनो साधू ए मातमा जी मैं सब जगए बठक लिया मेरी संका का समाधान नहीं हुआ अब दरमदास जी फूल गया अक बोल भगद क्या समस्या है तेरी के मुझे एक परसन का उतर नहीं आया किसी नहीं बताया क्या कि कौन बिरमा का पिता है कौन विशनो की मा और संकर का दादा कौन है हम कुदे बता दरमदास जी हसे पहले तो के वा बई वा आपको हमारे हिंदू सद्गरंतों का पता नहीं इसलिए आप ऐसा बोल रहे हैं भगद ये तो अजरो अमर है इनके कोई माता पिता नहीं है ये तो सर्वेश्वर है विरमा विशनो जी शिव जी ये तो बड़े समर्द सकती है अजन्द मा है इनका कोई माता पिता प्रमेश्वर ने कहा कि आप अपने सद्गरंतों से प्रीचित नहीं है मातमा जी श्री देवी भागवत में पड़ कर देखो तीश्र्य सकंद में इनकी जनम मरत्यू होती है ये अविनासी नहीं है और उसमें ये सन्सकर्त में थे सारे तो वो उसने एक बरह्मन से पूछा कि बरह्मन इसमें कहीं लिखा है तो बरह्मन ने कहा पढ़ कर सुना तीसरे सिकंद में ब्रामन पढ़ता पढ़ता एक दम चुप हो गया किनने गया वई लिखाता है पर ये तो वैसे लिख दिया होगा अब दरंदास के वाबात खटिकता है गई वे वैसे गीता कैसे पुरानों वैसे कैसे लिख दिया फिर प्रमात्मा ने कहा कि बाद सुनो आप सात्मे ध्याए को पढ़ रहे हो सात्मे ध्याए में इस गीता जी के पढ़ने से क्या लाब होगा आपको यदि मैं भी पढ़ने लगूँ आपका अन्याई बनो तो इस गीता जी के इनत पाट से क्या लाब होगा ये बताओ मुझे दरमदास्टी ने कहा कि इससे ये बोक्स होता है एक राजान अपड़ी थी उसको संतान होगी ये किनो ऐसा पड़ा था उसको ऐसे हो गया परमातमा ने परसंद किया एक किसान था उसके वर दवस्था में एक पूतर प्राप्त हुआ एक ये युवा होगा तब तक मेरी मर्तू हो जागी उसने अपना सारा अनुभाव एक बही में लिख दिया पैड़ पे और कहा बेटा जब तू शाना हो जा बड़ा हो जा फेती करने लगे तो मेरे इस लेख को अवस्थे पड़ना अब वो किसान का पूतर है उसको पड़ रह क्या उदेश से है उसका प्रमातमा कहते है उसका उदेश से यही होगा ना कि जैसे पिता जी ने कहा हुए ऐसे बीजबो है वही कनक बीज है उसका उसी तरह उसी सीजन में उसकी बिजाई करे और उसी तरह समय समय पर उसमें सिचाई करे अगा जी हाँ बिलकुल ऐसा ही है तो उसका फैदा कहा लिखने का और वो गेहूं के सथान पर तो बांग बो है गेहूं के बीज के सथान पर बांग बो रहा हो तो कैसा है वो किसान अगो तो मूरक है मूरक है तो वह बोणी बढ़ेंगे तो लिख रहा है लिखा वास में तो भगत जी जो आपकी गीता जी में लिखा है आप वही बीज बोगे वही सास्टन कुलसाद ना करोगे वही नाम जाप करोगे तलाब होगा बीज भगती का नाम है और बाकी जो दार्मी क्रिया है ये खाद और पानी से चाहिए तुमने बीज ही गलत बोराख्या है गीता जी में कहीं उपर है हरे राम, हरे किर्शन, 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 हरे, हरे सीता राम, रादे स्याम रादे रादे स्याम मिला दे ओम नमे सिवाए ओम आगवते वा सुदेव नमे है तरी गीता जी में कहीं लिखा रख नहीं फिर तु इन रट्टा लान दा गिरा तो उसके सान के मूरख पूतर से कम है अरे जो गीता में लिखा वैसे करोग इतलाब होगा इसमें कादसी का वरत लिखा कई छटे दय के सोड में स्लोक में मना किया है कि अरजुन यह योग यानि साधना भगती ना तो अधिक खाने वाले की और ना बिल्कुल ना खाने वाले की कभी सफलनी होगी बिल्कुल ना खाना वरत रखना एक आदसी का सारा दिन वुखे मरते हो तुम अब गीता पड़ तो उसन रखी थी गोट रखी थी जिस दरमदास जी ने परमात्मा की एक एक वाद ठाटी में लागे थी अरे तू गीता जी को सिरोधरिये मानता है बगवान के आदेस विर्द तू साधना कर रहा है सोड में जाए के तेईस में स्लोक में लिखा है सास्तर विदी को टाग कर जो मन माना आचन करते हैं उनकी ना गती होती ना उनको कोई सिद्धी प्राफ्ट होती ना उनको कोई सुख होता यूजलेस अब यू मन बड़ा सैतान है यूजल्दी सी हार नहीं मानता अब सारी समझ रहा है सुन रहा है और हर्दे में जा रही है अब क्या हुआ क्योंकि काल को पता लगिया कि तरह एक आदमी जाओगा ये काल फस गया ये तो इसके वो अंदर से फ्रेर ना कर दी कि उसने मनमा आई कि ये मुसलमान है और ये वैसे बक्वास कर रहा है सभी तो राम नाम ऐसा ही जप रहे हैं सभी तो ये नामों का जाफ करें पूरे हिंदू समाज में तो उसने क्या कहा धरमदास ने परमात्मा को के जिन्दा तेरी बात मने बहुत कड़वी लगे और तू मात्मा है ना मैं तेरे साथ लड़ पड़ता तो सादू बेस में है आगे से इसी बात मत करना हमारी बगवानों के हमारे मंत्रों के बारे में फलतू मत बोलना परमात्मा उसी समय जानगे काल आगय भी समय अंतर ज्यान होगे बगवान वहां से एद्रिश होगे अब सामने अद्मी बतलावे और एकदम ओजलो जा तो कलजा पाट जा और कुछ लालाजी था सामने से बगवान एकदम एद्रिश होगे उसी समय उसके तो दक्कासा लगया और उसने सोचा देख सारी साची बात बताओं थे सब सत सत बोल रहे थे मेरे भाग फूट गए यह कोई फरिश्टा था कोई भगवान का बेज़ जावया दूद था मैंने बड़ी गलती करी और सब बाते सही कह रहा था अब प्रमात्मा ने यहां भी बताया था कि जिस तलाव में तू नाक आया है इसमें पताने कितने जीव मार दियत ने अब दरमदास को जो मालक ने बतायी थी तो पूज़ पढ़ है गीता ने और गीता जी के आठमें दैगे तेर में इस लोग में पढ़ ले पढ़ के ओम इती एक अकसरम ब्रम विभारन मामनु समरन और जो इसका उचान करके सिमन करता हुआ स्री छोड़ कर जाता है सही आती परमदास को पराप्त होता जो ओम से मिलने वाली परमदास है कोई बात होई अब एक किसी ने परसंद किया है किरसंद के पुजारी था क्या आपका इष्ट देव कौन है सरुम तर ने ओक है राधे और फिर ने ओक है स्री करसंदी मेरा इष्ट है राज देव या करसंदी तरह इष्ट हो या कमाल की बात करें मैंने आकल की बात अब राधे स्री करसंदी की वो थी प्रेमी का और कोई मित्र उस्ते पहले उसकी प्रेमिका का नाम लेता जूत तो उड़े नबाद जगा उनका यारी तो उड़े टूट लेगी उनकी यानि वो किरसन जी की पूजा करें राग देबसर दा करें थरा गजब हो यह थरा शर्पैर है कोई तो वो भी नुए कहे था दरमदास भी जो प्रमात्मान उसको यह सुनाया था समझाया था तो उसका सारी बाद जचगी के सत है अब उसने सुबह वो किरिया ना हुई उस बगजीब है जो पर ती दिन क्रिया करता और नो सोचा है बगवान वो एक बफेर आवे अंदर से सारी रात नो तरफता रहा एक बार वो भगवान है प्रमात्मा वो कौन था नो तो मैं नहीं जान सकता एक बार फेर आजा मैं कती कोई विवाद नहीं करूँ बिन मरता से सारी बातें पूछूँगा ऐसे सारी रात करोट बदल के काट दी सुबह कोनी पूजा वही ना उस जोड में नाड नजल करे तलाब में मत्राले में रोटी बनान लगया वक्ते उठके वक्त से खाना बनान लगया लकड बाल के जैसे जंगल ते लकडी शाम ने तोड के लिया था चुला बनाया इटों का कच्चा पका उसमें एक मोटी लकडी लगा दी साथ में से होगी लकडीयां लगा के अगनी जला दी खाना बनान ला गया सबजी बनाई रोटी बनाई और वो लकडीयां जलती जलती निकट आगी मोटी लकडी लंबी थी दो तीन फुट की वो जलती जलती निकट आगया एंड उसका सामने आगया दरमदास जी को आखरी सिरा दिखाई देने लगया उस मोटी लकडी का वो बीच में थोती थी होलो थी उसमें जैसे लकडीयों सुराक सा होता है और थोड़ी थोड़ी सी गिल्ली थी अब उदर से सुरिय उदे होने वाला हो गया अब क्या देखता है दरमदास के उस लकडी के अंदर जो थोती थी सुराक था थोड़ा थोड़ा अंदर उसमें से चीटियां बाहर निकलने का प्रियतन कर रही हैं उनके मुख में अंडे हैं और बाहर निकलने की चेश्टा करती है तो उस लकडी के अंड में एक तरल सापदारत उबल रहा है लकडी गरम होने से उबल रहा है बाहर की से पर चिटियांदर आगे जाती है तो अगनी जल रही है उस लकडी में वो बाहर भाग रही है तो वह उसने तुरंट उस लकड़ी को बुझा दिया पानी डाल दिया सारी अगनी बुझा दिया इतनी भोजन बन गया था बनाया वाकी नहीं बनाया अब उसने सोचा है वगवान आज तो ना जाने कितने जीव जलगे इसके अंदर इतनी लंबी लकड़ी थी ये तो और अब तो ये इतनी सेश रहती है और इसमसारी में चीटियां भरी थी ये जलगे इनके बच्चे भी जलगे इस पाप के भोजन को आज मैं नहीं खाऊंगा इसको किसी सादू संत को खिला दूँगा मैं आज निराहर हूँगा ऐसा विचार करके वो सारा भोजन उठाया और चल पड़ा सादू संत की तलास में हम सादू संत किसको मानते हैं जिसने या तो बड़ी बड़ी दाड़ी रखा रहा की हो उपर जटा बड़ा रहा की हो कती एक बस लंगो उठबांज रहा हो और बैठा हो नगन या कती लाल कपड़े हो गेरवा कपड़े हो या मूंड मुडा रख्या हो कोई माला पैर रखी हो ऐसे को हम संत मानते थे परमात्मा ने जैसा दर्ष्टी कौन उसने मान रख्या था आईसा साथ दूमिले उसाय रूप बना लिया एक हिंदू संत का रूप बना के एक पेड के नीचे बैठके दर्मदास जी की दृष्टी पड़ी सोचा के वह मात्मा भी निकट ही मिल गए जाके वह सारी थाली नो की नो सारी सामान था जितना भी बोजन रख दिया कि मात्मा जी बोजन पालो बोख लगी होगी अखहां दर्मदास बोख लगी भाई कल से आर नहीं किया मैंने जब धर्मदास कहा तो उसने एक बार तो देखा कि मात्मा मुझे जानता भी है तो उसने सोचा मैं बहुत बड़े यग करता था बंडारे करता था, साथ उसंदकों को बुलाकर उनको भोजन खिलाता था, उनमेंसे कोई होगा, नहीं ध्यान दिया, प्रमात्मा एक लोटा जल का साथ लिये हुए थे, उसमेंसे जल उठाया, और ऐसे छीटे मारके एक मंत्र बुदबदाया, पूरे भोजन पर, उसी समय सार भोजन की, चीटी बनगी, और सारी थाली काली होगी, और चीटीयां अंडे ले लेकर बाहर निकलने की, थाली से बाहर निकलने की चेश्टा कर रही है, तब परमात्मा उसी रूप में आगे जो पहले दिनवारता हुई थी, और कहा रहे धरमदास, तू आया था पुनकर न और तू कल क्या कह रहा था, परमात्मा को देखकर, धरमदास ने मुसल्मान रूप में, भगवान को एक मुसल्मान जाना, और परमात्मान ये कड़वी सच कही तो उसने दुख मन्या, और ये कहा था कि मैं जीव इन्सान ही करते हम, हम अन्या की तरह जीव इन्सान ही करते, यानि बहुत दुख мान का था ये तौंड के सा था कि मुसलमान हो तुम मास काते हो हम हिंदू हम इनसा नहीं करते हम जीव इनसा नहीं करते तब परमात्मा ने कहा था आरे तरह ते तो कशाई भी आच्छा और इस पाप के भोजन को तो मुझे खिलाने आया है अरे अपरादी बिक्ती जब उसने दरमदास ने देखिया कि वह है कल वाले चरणों में पड़ गया बुरी तरह रोए यह वगवान मुझे गलती होगी कल मैंने आप से वाद भी बाद किया मुझे समा करो वगवान मुझे गलती होगी मुझे वगवान और सुनाओ अब परमातमा तचामत है सिद्धा हो किसी परकार इसकी आप बिमारी निकला जो गंद बर रहा है इसने अंदर तो बैठ गे वही पर अक सुन ले गवान आगे का कल तुने गीता जी का सात्मा अध्धै पढ़ा था सात्मे ध्धै के बारा से लेकर पंदरा तक और बीश से लेकर तेईश तक इन स्लोकों में ये जिन की तू पूजा करता है इन तिन्नों गणों में से तू संकर और विष्णु जी तमोगन संकर और सतोगन विश्णों जी की पूजा करता है खांजी तो क्या लिखा तेरी गीता जी ने खोल एक बार फिर तो परमातमाने दिखा के देख पड़क है पुनातमो आज से छस्सो वर्स पहले परमातमाने ये ग्यान सुना था जो आजदास सद्गरंथ हम आपके रूबरू करा रहा है गीता जी हिंदू समाज के अंदर एक बहुत सिरोधारी है अच्छा सद्गरंथ माना जाता है और है लेकिन इसके अंदर लिखा क्या है ये कमे आज तक नहीं पता था परमेश्वर कबीर जी ने सथ सो वरस पहले बताया था क्योंकि वो परमातमा है अब देखिएगा श्रीमत भगवत गीता गीता प्रैस गोरकपुर से परकासित है जैदाल गोइंद का इसके अनुआदक है ये अज्जाय साथ है श्रीमत भगवत गीता या बारा नंबर स्लोक देखे इसमें लिखा है और भी जो सतोगुन से उत्पन होने वाले भाव हैं और जो रजोगुन तो था सतमोगुन से होने वाले भाव हैं उन सब को तो मुझ से ही होने वाले हैं ऐसा जान परंतु वास्तावन में और वे मुझ में नहीं है अब सरजगुन, सतगुन, तमगुन ये क्या है ये थोड़ा सा कंसेप्ट कलियर करना पड़ेगा रजगुन, गर्माजी, सतगुन, विश्णोजी, तमगुन, शिपजी देखिएगा मारकंडे पुरान, यहां से प्राहर्म करते है गीता प्रेस गोरुपुर से परकासित है सचीतर मोटा टाइप, गीता प्रेस गोरुपुर से परकासित है ये प्रकास सके में मुद्रक हैं गीता प्राइस गोरकपुर गोविन भूनकारियाले कुलकता का संस्थान ये इनके फैक्स और फोन अब रहे हैं इसके 123 प्रिश्व देखिएगा 122 से सुरू करेंगे पहले हम यहां देखना अब मारकंडे जी बोले मुने अब यहां पढ़ेंगे हम 123 पे इस तरह स्वंभू प्रमात्मा की तीन अवस्थाएं हैं रजोगुन परधान बिर्मा तमोगुन परधान रूदर सत्व परधान विश्व पालक विश्णू हैं यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण है सपष्ट हो गया बिर्मा विश्णू महेश कहो ते तीन गुण कहो रजगुन कहो ज़िस्थगुन कहो तम गुण कहो यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण है इससे बड़ी आसर कंसेप्ट तक है हम कलिर हो एक हो ना फिर बे और दिखाएंगे अब यह कहता है कि यह तीनों गुणों से जो रहा है इसका निम्मत कारण मैं हूं कल कह रहा है गीता का ग्यान कोन दे रहा है स्रीकृश्ण में परवेस करके हूं काल बोल रहा है और यह कह रहा है जो कुछ भी हो रहा है ताना रजगुं। बिरमाजी से उत्पति यानि सभी जीव इस रजगुं के इंजेक्शन लगजाने से इसके परभाव से हम संतान उत्पति करते हैं। यहां की फिर ठाथ बाठ के जो इछ्छा करते रजोगुन के दबाव से,श्री विरमाजी के दबाव से, और फिर सथी थी एक दूसरे ममता मुह अमारी फ़सी वे जीव के बसकानी। और फिर सहार तमोगुन से शिव जी से ये तीन नों कहता है मैं ही इसका मुख्यकारण हूँ मेरे ही कारण हो रहे क्योंकि इसको स्राब लगया हुआ है एक लाख मानोश्री धारी प्राणियों का निताहर करने का कहता है इन तीनों का नियमत कार्ण मैं ही हूं पर मैं इन से बाहर हूं इन से न्यारा हूं 21 में ब्रमांड मैं और इस एक ब्रमांड के अंतिम छोर पे रहता है गुप्त सथान पर उसके लिए देखिये सिवपरान संक्सिव सिवपरान और ये गीता प्रैस गोरकपुर से परकासित है इसके अनुवादक है अनुवान परसाद पोतार गीता प्रैस गोरकपुर से ये परकासित है और मुद्रित है इसके 110 प्रिष्ट पाप को दिखाते है रूदर सहीता और संक्सित शिवपराण प्रिष्ट 110 और नौमा अध्याय समाप्त होता इसके लाष्ट में इस परकार ब्रमा विश्णु तथा रूदर इन तीन देवताओं में गुण है रज़गुण विर्मा सत्गुण विश्णु तमगुण ये सिर्धी संक्र परिंतु सीव गुणातीत मानेगे इन से न्यारा है गुणातीत इन से अलग ये काल है सदा सीव कहो मा सीव कहो काल कहो काल रूपी ब्रहम कहो ये वो अलग है श्रीमत देवी भागवत और कंसेप्ट क्लियर करते हैं जो संस्कर्ट सहीत है और बंबे श्रीकरसन दास वेकेंटिश्वर प्रुष्पने से मुद्रीत है यह देखिएगा श्रीमत देवी भागवत है अत श्रीमत देवी भागवत सभास्टीकम सैमात्यम खेमरा स्रिकर्संदास परकासन बंबई चार जहां से यह परकासन इसमें संस्कर्ट भी साथ है इसका हम तीसरा सकंद देखते है अथ शरीमद देवी भागवते भासाटी का युकते तरतिय सकंद है प्रारंबते इसके ग्यारा नमबर परिष्ट को हम आते हैं पांच में धाय का यह ग्यारा नमबर परिष्ट है पांच में धाय का आठमा स्लोक पड़ते है इसमें संस्कर्ट भी साथ है इसमें कोई बात खत्म हो जाती है कोई नूक है कि नहीं अब पांच में धाय का साथमा स्लोक है आठमा साथमा इदर है हे मात है यदि हमारे उपर सदा आप दया युक्त हो संकर वगवान करे तो हम को तमोगुन में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगुन और हरी सत्गुन युक्त किस परकार किये है युक्त क्यों किये है किस परकार किये है अब यहां हम आठमा देखते हैं संसकर्थ भी देखते हैं क्योंकि यह देवनागरी लिप्पी है यह सातमा समाप्त हुआ आठमा यहां से शुरूता है यदी द्या द्रमना ने सदाम भी के कथ हम एहं वहीत है संकर भगवान कहते हैं तो हमारे पर दयालू है तो इसे बुंडे कुकर्म में हमने क्यों लगा रही है और क्यों हम इस एक के गुण युक्ष बना दिये मारे बसकी बात नहीं कथ हम एहं वहीत हैं किस परकार मैं बना दिया तमो गुण है और कमल जै यानि कमल से उत्पन होने वाले पर महा जी को रजोगुन संभाव रजोगुन क्यों बना दिया सू वहीता किमू सतोगुन हरी विष्णू को आपने सत्गुन क्यों बना दिया अब ये फाइनल हो गया अब गीता जी के इस पवित्तर गरंथ में हम समझ सकेंगे ये कोड़ वर्ड है और कोड़ वर्डों को टीचर बता सकता है स्टूर्टेंट नहीं समझा करती हमारे जो टीचर थे जिनको हम विद्वान समझते थे संस्कृत बहसा जानते हैं वो अज्धात्म ग्यान हीन थे उनके मोतिया बिंद हो रहा था अज्ञान का अब दिखाते हैं आपको वही सद्गरंथ हमें क्या बताना चाहते हैं यही स्रीमद भगवत गीता यह वही जो आपको भी दिखाई थी अब नए अज्धाय साथ का अम फिर पुन है वो बार मास लोग पढ़ते हैं यह बार मास लोग है और भी जो सतोगुन से उत्पन होने वाले भाव हैं और जो रजोगुन तथा तमोगुन से उत्पन होने वाले भाव हैं उन सब को मुझे ही होने वाले हैं ऐसा जान पन्तु वास्ताव में उन में मैं और वे मुझ में नहीं है आगे देखना तेर में मैं क्या कहा गुणों के कारियरूप सात्विक राजस और तामस इन तीनों परकार के भाओं से ये सारा संसार प्राणी समुदाए मोहित हो रहा है इन तीनों गुणों से परे रजगुन बिर्मा सत्गुन विश्नु तमगुन शिवजी से परे मुझ अविनासी को नहीं जानते ये कहते हैं काल कहता है ये एक बिर्मा विश्नु महेस से उपर मुझे नहीं जानते सारा संसारीनी तक्सीमित है अब चौद में सलोक में क्या कहा है क्योंकि यह अलोकी कर्थात अती अद्बुत तिरगुण मैं मेरी माया रजगुण बिर्मा सद्गुण विश्णु तमगुण शिवजी के द्वारा फैलागा जाल यह बड़ी दुस्तर है बड़ी खतरनाक है और जो विक्ति मुझ को निरंतर भजते हैं वे इस माया का उलंगन कर जाते हैं यानि जो बिर्म सादना करते हैं वो इन से उपर उठ जाते हैं इन से अधीक लाब प्राप्ट करते हैं जो बिरमा विशुनू महेस से जादा लाब वो महाशुरग में चले जाती इसका भाव ये है अब देखियो पंदर में सलोक में सात में धै के पंदर में सलोक में गीता जी में कितना कमाल कर दिया माया के द्वारा जिनका ग्यान हरा जा चुका है तेरगुण मय माया रजगुण बर्मा सद्गुण विशनु तमगुण शिवजी से आगे वो किसी को मानने को त्यार नहीं इनकी बुदी वहीं तक बंद होगी इनके द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है रजगुण पिर्मा, सद्गुण विश्णू, तमगुण शिवजी द्वारा, माया द्वारा और इन से आगे किसी की भक्ती नहीं करते उसके विशे में कहा कि असूर सभाव को धार्न किये वे मनुष्यों में नीच, नराधमा और दुसित करम करने वाले मूरके दुसित करम करने वाले मूड लोगे मुझ को नहीं भजते यानि इस सिद्धा सार्थ हो गया कि कोई बजने की बात है विर्मा विश्णू महेस की पूजा करते हैं वो गीता ग्यान दाता कहता है वो मुझे नहीं बजते क्योंकि ये काल बोल रहा है अब फिर पंदर्मा साथ में जाये का कहते हैं माया के द्वारा जिनका अराज आचुका है तिरगुण मही माया रजगुण बिर्मा सदगुण वे सुनू तमगुण शिवजी तक जिनकी बुधी बंद हो ली और की ने सुनते कती असुर्स भाव को धार्ण के वे राक्सस भाव को धार्ण के वे मुनुष्यों में नीच और दुशित करम करने वाले मूड लोगे मुझ को नहीं भजते हैं उन्यात्मों ये कोड वर्ड हैं सांकेतिक सब्द हैं इनको टीचर ही समझ कर आगे सु टूडेंट को बताया करते हैं इसका क्या अर्थ बन्या है कि जैसे जो रजगुण बिर्मा सत्गुण विश्णु तमगुण शिवजी की पूजा करते हैं व और दूसित करम करने वाले मुरखे, मूडे, राक्सवबाओ को धार्म क्यावे मुनश्यों मनीच formed अदूसित करम करने वाले मुरखे, गीता ज्यान दाता है यानि ब्रहम कहता है मेरी पूजा भी ना करते एक समय एक बस्मागिरी नाम का एक तपस्वी था तमोगन शिव की साधना करता था और भगवान शिव के गेट के सामने दरना दर दिया उपर को पैर नीचे को सीज करके सीरासन पर बारा वरस खड़ा रहा एक दिन पार्बती के प्रार्थना से बगवान शिव से कहा पार्बती जी ने कि आप तो देव के देव हैं महादेव हैं आपका भगत क्या मांगता है इसको देव यहां से तलता करो इसको समय सुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसुबसु आत्म पेन रख्या था और कोई भी किसी की तरफ ऐसे करके उसके शिर्पे करके नू केदे बसम वो बसम हो जाता था इसका खूब पता था बसमागिरी ने अब उसने किसलिये तपस्चा की थी बगवान सीव जी की के पारबती को तो पत्नी बनाऊंगा बसम कड़ा लेकर सीव जी ने मारूंगा जो ही बगवान संकर ने वो कड़ा निकाल कर दे दिया अकले बच्चा बगवान शीव ने ने सोचा था यो जंगल में रहता है अपनी रख्षा के लिए लेता होगा राक्ससों से बगवान शीव ने ये भी ना पता था ये तरह दुसमन है बगत नहीं आथ में कड़ा आते ही कहिन लगया होले संकर वसियार तुझे मारूंगा पार्वती को पत्तनी बनाओंगा अब जो तेवर बदले दिखे श्री बगवान संकर जी ने तो मोगण संकर ने और अपने पुजारी की शेके तो बगवान सीव जी ने वहां से फिर खकाठा दिया सोकी सपीड पकड़ी भाग लिये जो अरता है पीछे पीछे बसमागरी आगए आगए बगवान पाच्छे पुजारी आगए और बगवान पर उनका सांग ले कड़ रहा वहां पर अब कहते हैं फिर विश्णू के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मार्क पर चल रहे हैं तो फिर आप संत रामपाल जी महराज की सरण में कैसे आए हम जो है कुमार स्वामी जी पार कुछ अपने आपको ठगा सा मेलूम कर रहे थे उनको जो है कोई भक्तों कोई उनको ख्याल नहीं कोई उनको बग्ती मारका कुछ नहीं बो सिर्फ वहां एक अपनी बिजनस तोर क एक साधना देते थे इसलिए हमारे को जो है प्रमातमा की अच्छा थी हम यह सोच दे भी हमने उनकी दो साधना करके बिल्कुल त्याग दी थी हम इस उसमें बैट गह भी जब को हमारे को ऐसा संत मिल जिसको बिल्कुल किसी चीज का लुब लो नहीं होगा लोग हम तब मैं जब नहीं तो हम अन्म्था गुरु नहीं बनाएंगे। हमें पट्याला गे हुए थे वहां शेहर में संतरामपल जी महारज की गाड़ी गाड़ी, ग्यानव गंगा पुस्टक 10 दषरव में ऐसे थे एक इलाकित दे रही थी। तो हम गाड़ी के नजदीगे, हमने सोचा भी इतनी भूख दासर में तो इतने कागज नहीं आते, जो दासर में भूख मिल रही है तो इसमें कुछ तो हो गाई, तो हम वो ग्यान गंगा भूख लेके आये पंजाबी में, तो हमने घर आपके देखी, हमने कभी इतनी खबर भी हमारी नजर की बज़ा से नहीं पड़ी जाती थी, तो हमने वो लिया के रख दी, हमारे को जो जो आजी इतना ओनी लगा भी हम पड़ सके उसको जी, ऐसे ही वो पड़ी रही, वो भुक हमारे घर पड़ी होने के रहते ही हमारे को इतने यानी चम्तकार उससे होने लगे हमारी बेटी दी हमने उसकी साधी करनी दी हमारे में कोई इतनी समर्थ नहीं था कि हम उसकी साधी कर सके तो भुक ने वो ऐसा हमारे को चम्तकार दिखाया ह आप अब बुक के तरफ फिर भी कभी ध्यान निया, इसे एक परमात्मा का संदेज घर में आगा हो, वहारे को बाल में इस चीज का है सास हुआ, ऐसी हमारे पडोस में एक बखजी हैं, अरकेश बखजी, अन्हों ने चैनल बे देखा भी ऐसे रंपाल जी माराजी ऐसा ग्यान तो भूला भी हम ने किसी को पढ़ने के लिए दे रखी है वो आएगी तो हम आपको देंगे, हम उनको दो दीन बाद फिर बूलने लगे भी आप भूब को लिए को दुखाओ। एसे बुक वनानने हमारे राद पर रखी ऐसी समय हमारे दान का दर्द वही समाफत हो तो हमारे को अशास हुआ ही इस बुक में कुछ तो है अशी तो फिर वहा हम भुक जो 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 जिए शाम के समय ना एकांथ जिगे पर जा के कभी हमने एक पेच भी नहार से पड़ा जाता तो अबरकेज भग जी बोलने लगे भी आप हमारे साह चलना आट दिन के बाद हमने जाना है तो आपको नाम दोला के लेंगे हमने ऐसे मन में सोचा भी आठ दिन के बाद ये भग जाएंगे इतने में तो अमारी बगती खराब होगी हम तो अपने हाँ चल दी हमरे को तो बास ली नर्वाना की बास मिली फिर मन में शंकाई भी बरबाला पता नहीं कहा होगा कितने पैसे लगेंगे नर्वाना पहुंचके जो हमार को बास किसी ने बताया भी इसार बास ले लो फिर भी मन में ऐसा हुरे ता भी पतानी बरबाला कहा होगा कितने पैसे लगेंगे प्रमात्मा संत रांपल जी महाराज की ऐसी किरपा हुई कि वो बास जो है अगे खड़ी होगी तो हमने देखा इस तलोक आश्रम हमने भी छलंग मार के वो बस्ते नी होगी ऐसे हम पहुंच चाही अंधर की विवस्ता देखी तो बहुत मन पुरस्णू हमें ऐसा लगा है जो हम मन में सोच ते कोई संत जो हमें ऐसा मिलेगा सिंपल वेस होगा किसी चीज का लालत नी होगा हमें जाते ही हमने वैसा ही पाया ज़िए हम नाम धम लेके सुबह बाहर निकले तो हम बाहर निकले तो हमने भार आसरम के बार खड़े होगा पुछा जी यहां से कोई वाहन है जी बास्टेंड का वो कहरे जी बैठो माहराज की गढ़ी खड़ी है जी मैंने कभी लेता हूंगे पैसे लेते हूंगे मैं मैं खरा जाटा पहँ है सोच रहा हूं किये कैसा कि कारहा हूं कि जान उरैसा डाहे unf talents. सामने ताहा वाहत बहुत बड़ी कार्डी मेरे आगए खाडी कार्ड हुँ और मेरे आगए खाडी तो मैं अंबाले उतर के भी मिर को पूछता है आप ने जाना कह है मैंने को एफ और अपने आप मिर को वहां बोलते हैं आपको पैला चोड़ दियता है यह पेड गुछ है सरसत्त रामपल जी मारा से नमदिश्धा लेने के बाद आपको भी कोई लाप्राप्त हुए? से पर जाना है। संत रामपल जी परमात्मा से नाम लेड़े के बादि जो हम उनसे पहले जो है औरों उता है। वह कुई ऐसा काम बंजाए या कोई हमारे को पांच नोर दार दे दे या हम कुई चीज रखके बढ़ जार से हम अपना गुजारा कर ले उनसे नाम लेने के बाद आज तक झुओ हमें किसी से आफरा नहीं बना पड़ा है। हम किसी से कुछ लेखिया हैं假 SOL department unit को याद करते हैं यह कर्हात्मार सिति मारे कुछ हमें यह पीड़ार काम है वो निपर्ता कैसे हो जाता है सर क्या आप नशा भी करते थे हम नशा तो देखो पहले जी कभी कवार जब हम बहुत पहले की बादे कर लेते हैं मगर हम आज पता चलता है कि बंदी छोड़ हमारे परिवार में सिर्फ मैं ही एक कला सदस्य हूं जो हमारे साथ बच्पन से ही है हमारे परिवार के अंदर बहुत कुरितियां थी जो इस दास के साथ नहीं लगी इससे पहले हम राक्सिस के साथ बवार करते थे जो के नाम लेने के बाद हमें वो सब त्याग दिया जी जो सरदालों आज आपको देख रहे हैं उनके लिए अब क्या संदेश देना चाहेंगे सर संत रांपाल जी माराथ से नाम दिक्षा कैसे ले सकते हैं उन्हों ने अपने श्रदालों भक्तों के लिए इतनी सुबिदा दे रखिया कि जगा जगा नाम दाम सेंटर खलवा दिये हैं किसी बगत को कोई मुश्कल का सामना नहीं करना पड़ता एक दबे उनसे जो है कंटेक्ट करके देखू धन्यवाद सर सच सर आप सुन रहे थे जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें जानकारी के लिए संपर्क करें